तो monday night raw पर जो लोगन पॉल ने अपनी उंगलियों में पहनकर Jd McDonagh को एक पंच मारा था तो उसके बाद Jd McDonagh की क्या हालत हुई थी वो तो आप सभी लोगों ने देखी ही होगी monday night raw पर। तो कल Jd McDonagh ने अपनी Social Media पर एक पिक्चर को शेयर किया है जो कि आप स्क्रीन पर देख भी सकते हो। मतलब भाई क्या ही हालत होगी इस बंदे के फेस की। और भाई आप देखो मतलब कि कितने बड़े जो निशान है वो पड़ चुके हैं रिंग्स के। और जो बंदे कहते हैं कि भाई डब्ल्यू तो फेक है, अब दिखाओ ये फोटो उन लोगों को। और कमाल की बात तो ये है कि Jd McDonagh ने ऐसी हालत में रॉ के ऊपर मेन इवेंट के अंदर कम्पीट भी किया था। जो भी हो भाई इस बंदे के लिए रिस्पेक्ट है। इसी के साथ AEW के सुपरस्टार ने Roman reigns के बारे में एक बात बोली है एंड साथ ही साथ ब्रॉक लेसनर के बारे में एक गुड न्यूज निकल कर आई है। तो सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। तो स्वागत है आपका रेसल मस्ती के एपिसोड नंबर 74 में। तो जो भी नए बंदे हैं चैनल पर फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
अबे साले।
I mean इस वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले बात करते हैं AEW के जो बड़े सुपरस्टार हैं कैनी ओमेगा, उसने Roman reigns के बारे में कुछ बातें बोली हैं कि Roman reigns काफी ज्यादा इनक्रेडिबल है एंड वो मुझे किसी भी तरह से बोरिंग नहीं लगता, क्योंकि भाई काफी सारे लोग Roman reigns को बोरिंग कहते हैं, लेकिन मैं Roman reigns को बोरिंग नहीं कहने वाला। उल्टा कैनी ओमेगा ने कहा कि I am JEALOUS, के मैं Roman reigns से जलता हूँ, क्योंकि भाई जिस तरह से Roman reigns को प्रेजेंट किया जाता है मैं भी चाहता हूँ कि मुझे भी ऐसे ही प्रेजेंट किया जाए, क्योंकि भाई Roman reigns जो है वो बड़े बड़े मैचेस में होते हैं, बड़े बड़े शोज के अंदर होते हैं, तो यही तो है एक प्रोफेशनल रेसलिंग। और मैं Roman reigns का कोई भी हेटर नहीं हूँ, मैं Roman reigns का एक फैन हूँ। तो मतलब कि यहाँ पर जो कैनी ओमेगा है AEW के बहुत बड़े सुपरस्टार, उसने भी जो है वो Roman reigns को एक्नॉलेज कर लिया है। अब आप बताओ कि आप अभी भी Roman reigns को एक्नॉलेज नहीं करते? अगर नहीं करते तो भाई अब तो करना बनता है एक्नॉलेज Tribal chief को। नेक्स्ट बात करते हैं अंडरटेकर ने Roman reigns के रिटर्न के ऊपर कुछ कमेंट किया है। तो अंडरटेकर ने कहा कि Roman reigns एक अच्छा लंबा ब्रेक लेने वाला है डब्ल्यू से एंड उनके रिटर्न के बारे में कुछ अता पता नहीं है कि वो कब रिटर्न आने वाले हैं। एंड Roman reigns का ये जो रन रहा है वो काफी ज्यादा इनक्रेडिबल रन रहा है एंड अब Roman reigns जो रिटर्न आने के बाद करने वाले हैं वो तो इससे भी ज्यादा नेक्स्ट लेवल का काम होने वाला है। मतलब कि शायद अब हमें सुपर रोमन देखने को मिलेगा। बाकी let's see, हम तो भाई वेट ही कर रहे हैं कि भाई Roman reigns कब डब्ल्यू के अंदर वापस आएगा। लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पर लगता है कि भाई समर स्लैम से पहले पहले तो भाई Tribal chief जरूर रिटर्न आ जाएंगे, क्योंकि भाई डब्ल्यू समर स्लैम के लिए Roman reigns का एक मैच तो बुक करेगी डेफिनेटली। अब बात करते हैं आज की लास्ट एंड फाइनल अपडेट की, जो कि बीस्ट इनकारनेट से जुड़ी है। तो आप सभी लोगों ने देखा ही होगा कि डब्ल्यू का जो ड्राफ्ट है वो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन भाई ब्रॉक लेसनर के बारे में तो डब्ल्यू ने कोई अपडेट ही नहीं दी है। तो भाई मैं आपको बता देता हूं कि डब्ल्यू ने अपनी वेबसाइट के ऊपर ब्रॉक लेसनर को एक फ्री एजेंट की लिस्ट के अंदर डाल दिया है और ये कोई पुरानी लिस्ट नहीं है, ये डब्ल्यू ने अभी रिसेंटली अपडेट की है एक दो दिन पहले। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि ब्रॉक लेसनर के साथ साथ Logan Paul, Omos, MVP, R-Truth, ये सभी लोग भी फ्री एजेंट की लिस्ट के अंदर आ चुके हैं। तो अंडरटेकर ने बहुत बड़ी बात बोली है ब्रॉक लेसनर के बारे में। तो अंडरटेकर ने कहा कि कोडी रोड्स चैंपियन बन चुका है एंड अब वो अगली रेसलमेनिया तक जाने वाला है और कोडी रोड्स को रेसलमेनिया तक जाते जाते काफी सारी रुकावटें भी आने वाली हैं। दोनों रुकावटों में से एक रुकावट हो सकती है ब्रॉक लेसनर नाम की। मतलब कि अगर आप अंडरटेकर की इस बात से रिलेट कर पा रहे हो तो आपको पता चल गया होगा कि अंडरटेकर इनडायरेक्टली क्या बोलना चाहते हैं। और भाई ये बात अंडरटेकर ने खुद बोली है, तो भाई वो बैक स्टेज में काफी ज्यादा रहते हैं, तो इसको हल्के में तो भाई बिल्कुल भी मत लेना। मुझे पता है कि भाई आप क्या सोच रहे होंगे कि ब्रॉक लेसनर ने तो भाई कोडी रोड्स का हैंड रेस किया था एंड इनकी जो फ्यूड है वो तो खत्म हो चुकी है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि भाई उस टाइम पर कोडी रोड्स खाली थे, लेकिन अब कोडी रोड्स के पास एक डब्ल्यू डब्ल्यू की मेन टाइटल आ चुकी है। तो कोडी रोड्स की जो इज्जत है उसको और बढ़ाने के लिए, कोडी रोड्स को एक अच्छी स्टोरी लाइन देने के लिए और कोडी रोड्स को थोड़ा सा स्टैब्लिश करने के लिए W W Brock Lesnar versus Cody Rhodes की जो फ्यूड है उसको एक बार फिर से कर सकती है। और यहाँ पर टाइटल चेंज होने के भी थोड़े से चांसेस तो हैं, ऐसा नहीं है कि भाई हंड्रेड परसेंट जो है वो कोडी रोड्स जीत जाएंगे इस मैच के अंदर ब्रॉक लेसनर को हराकर। ये डिपेंड करेगा फैंस के रिएक्शन के ऊपर कि फैंस कितने ज्यादा टर्न हुए हैं कोडी रोड्स के ऊपर या फिर वो कितना ज्यादा पसंद कर रहे हैं कोडी रोड्स को। बाकी आप बताओ क्या आप एक बार फिर से Brock Lesnar versus Cody Rhodes की जो राइवलरी है उसको देखना चाहोगे? लेकिन इस बार ये जो राइवलरी है वो अनडिस्प्यूटेड डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप के लिए होने वाली है। बाकी अगर आप मेरे से पर्सनली चैट में बात करना चाहते हो तो आप मेरे Instagram पर आ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।